चलिए, आज जो पहला गवर्नर जनरल देख रहे हैं, वह देख रहे हैं लॉर्ड वेलेजली, जिसका जो कार्यकाल था, जो गवर्नर जनरल रहा, वो रहा 1798 से 1805 तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहती हूँ, गवर्नर जनरल के कार्यकाल आप याद रखिएगा, ठीक है? चलिए तो अगर मैं लॉर्ड वेलेजली की बात करूँ तो ये घोर साम्राज्यवादी था। क्या था ये? घोर साम्राज्यवादी था और भारतीय राज्यों का विलय करने के लिए सहायक संधि प्रणाली लागू की। ठीक है, इसने क्या किया, जो भारतीय राज्य थे उसका विलय करने के लिए क्या की थी, सहायक संधि को प्रारंभ किया था। ये क्वेश्चन क्वेश्चन आता है कि जो सहायक संधि थी उसको प्रारंभ किसने किया था, तो सहायक संधि प्रणाली प्रारंभ की थी लॉर्ड वेलेजली ने। ठीक है, अब चलिए आगे देखते हैं। ये स्वयं को बंगाल का टाइगर कहता था। क्या कहता था? स्वयं को बंगाल का टाइगर कहता था। इसके काल में मद्रास प्रेसिडेंसी क्या बनाई गई। ठीक है, इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ। देखिए क्या हुआ था, जो लॉर्ड वेलेजली था उसने सहायक संधि प्रणाली लागू की थी। अब जो इसका उद्देश्य था सहायक संधि प्रणाली लागू करने का, वो यह था कि भारत में अंग्रेजों की जो श्रेष्ठता है, ठीक है, जो भारत में अंग्रेजों की श्रेष्ठता है उसको क्या स्थापित करना, और जो फ्रांसीसी है उनमें क्या भय पैदा करना। ठीक है, ये दो उद्देश्य थे। अब जो फ्रांसीसी क्रांति हुई थी, ठीक है, जो फ्रांसीसी क्रांति हुई थी कब, 1789। उसके बाद ब्रिटेन के साथ साथ भारत पर भी क्या फ्रांसीसियों के आक्रमण का क्या भय बना हुआ था। जो टीपू था उसने नेपोलियन से मदद मांगकर इस आशंका को बल प्रदान कर दिया था। ठीक है, किसने? टीपू ने। टीपू ने किससे मदद मांगी थी? नेपोलियन से। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। चलिए अब मैं थोड़ा सा बता देती हूँ सहायक संधि के बारे में और, कि जो सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज्य थे, ठीक है, उनमें जो अंग्रेजों के पास क्या चली गई थी, उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी चली गई थी। इसके साथ साथ जो देशी राज्य थे उनको अपने क्षेत्र में अपने ही खर्चे पर, अपने ही खर्चे पर क्या उन्हें एक सहायक सेना रखनी होती थी। क्या रखनी होती थी? एक सहायक सेना रखनी होती थी। और जो देशी राज्य की विदेश नीति थी और जो स्वतंत्रता थी वो किसके हाथों में चली गई थी? वो चली गई थी अंग्रेजों के हाथों में। ठीक है, तो जो जो राज्य सहायक संधि स्वीकार करते थे उनको ये भी मानना पड़ता था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। जो सहायक संधि स्वीकार करने वाला राज्य था वो कौन सा था? पहला पहला राज्य कौन सा था जिसने सबसे पहले सहायक संधि स्वीकार की थी? वो था हैदराबाद।
और कब इसने स्वीकार की थी? 1798 में। ओके, इसके साथ साथ जो अन्य थे, मैसूर थे, इसने कब स्वीकार की थी? 1799 में। अवध था, इसने कब स्वीकार की थी? 1801 में। पेशवा था, इसने कब स्वीकार की थी? 1802 में। इसके साथ साथ सिंधिया और भोसले भी थे। देखिए यहाँ पे लिखा है भोसले, भोसले ने कब स्वीकार की थी? 1803 में। सिंधिया ने 1804 में। ठीक है, इसके साथ साथ जयपुर, बूंदी, भरतपुर इसमें शामिल हुए। मैंने मेन मेन राज्यों के आपको सन बता दिए। ठीक है, एक तंजौर भी था। ओके, चलिए, इसके काल में मद्रास प्रेसिडेंसी क्या बनाई गई? तो ये याद रखिएगा कि जो मद्रास प्रेसिडेंसी थी वो लॉर्ड वेलेजली के काल में बनाई गई थी। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की। इसने क्या फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की? अब फोर्ट विलियम जो कॉलेज था उसकी स्थापना क्यों की? तो आईसीएस में जो युवक भर्ती हुए थे उनके प्रशिक्षण के लिए, किसके लिए? प्रशिक्षण के लिए वर्ष 1800 में, कब? वर्ष 1800 में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की। बेसिन की संधि पर हस्ताक्षर किए और दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध लड़ा गया। कब? इसी के कार्यकाल में। और 1842 में क्या इसकी मृत्यु हो गई थी। चलिए आगे देखते हैं। लॉर्ड मिंटो प्रथम, इसका जो कार्यकाल था वो था 1807 से 1813। अब 1809 में रणजीत सिंह और अंग्रेजों के मध्य अमृतसर की संधि कब हुई थी? इसी के कार्यकाल में हुई थी। ओके, तो इसके लिए बस इतना ही याद रखिएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लॉर्ड मिंटो प्रथम। आप देखते हैं नेक्स्ट लॉर्ड हेस्टिंग्स, ये इंपॉर्टेंट है। इसका जो गवर्नर जनरल रहा ये रहा 1813 से 1823 तक। ठीक है, तो ये डेट याद रख, ये सन याद रखिएगा। इसके समय में सर्वप्रथम आंग्ल नेपाल युद्ध लड़ा गया था। इसने नेपाल से किया युद्ध किया, जो सन था वो क्या था? 1814 से 16। युद्ध की समाप्ति पर संगौली की संधि से हुई। अब जो युद्ध की समाप्ति हुई वो किस संधि से हुई? संगौली। तो ये याद रखिएगा, जो संगौली की संधि है वो किससे रिलेटेड है? लॉर्ड हेस्टिंग से रिलेटेड है। अब जो गढ़वाल, कुमाऊं, शिमला, देखिए मैं आपको बताती हूँ, गढ़वाल, कुमाऊं, शिमला, रानीखेत और जो नैनीताल के इलाके थे वो क्या भारत को प्राप्त हो गए थे। ठीक है, इस संधि के तहत।
अब आगे देखते हैं, इसको पिंडारियों का दमन करने का श्रेय भी दिया जाता है। जो पिंडारी थे वो क्या थे, एक तरीके के लुटेरों के क्या दल था जिसमें हिंदू और मुस्लिम दोनों थे। क्या थे, ये एक तरीके के लुटेरे थे। तो इसमें ऐसा नहीं था कि एक कोई समुदाय, एक अकेला समुदाय था कि ये हिंदू हिंदू का ये दल था या फिर अकेला मुसलमानों का दल था। तो इसमें जो दल था ये हिंदू और मुसलमान दोनों के दल थे। ठीक है, तो क्या ये जाना जाता है पिंडारियों के दमन के लिए। कौन? लॉर्ड हेस्टिंग्स। इसलिए इसको पिंडारियों के दमन करने का श्रेय भी दिया जाता है। अब जो हेस्टिंग्स और थॉमस हिस्लोप था, कौन? हेस्टिंग्स और थॉमस हिस्लोप, इस कर क्या ये जो पिंडारी थे इनका दमन किया था। और पिंडारी जो शब्द है वो क्या मराठी भाषा का है। किसका है? मराठी भाषा का है। इसने क्या मराठा संघ का अंत किया। कैसे? अंतिम पेशवा जो बाजीराव द्वितीय था, कौन? अंतिम पेशवा जो बाजीराव द्वितीय था उसे गद्दी से उतारकर कानपुर के समीप, ठीक है, कानपुर के समीप भेज दिया गया। बिहड़ जगह है वहां पर भेज दिया गया। और सतारा की गद्दी, जो सतारा की गद्दी थी वो शिवाजी, शिवाजी के वंशज प्रताप सिंह को दे दी गई थी। किसको? प्रताप सिंह को दे दी गई थी। ठीक है, तो ये था लॉर्ड हेस्टिंग। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। तो दोस्तों यही थे आज के हमारे गवर्नर जनरल। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.